गुड मॉर्निंग एट्थ क्लास, सुप्रभातम। बच्चों, हम लोग अपना पंचम पाठ पढ़ रहे हैं संस्कृत विषय में भव्या भागीरथी, जिसमें हमने चार गीतों को पढ़ा। आज हमारा अंतिम गीत है, इसमें क्या भागीरथी के लिए कहा गया है वो बताया गया है। देखते हैं क्या कहा गया है आगे। लास्ट जो गीत है यहाँ तक हमने पढ़ लिया था कि जहाँ पे कहते हैं कि जो यात्री लोग सुखपूर्वक दूर तक जाते हैं तुम्हारी नाव में, नाव चलाते हैं तुम्हारे गहरे जल में, और यात्री लोग क्या करते हैं दूर तक सुखपूर्वक उसमें आनंद रूप से क्या करते हैं नाव चला करके उसमें क्या करते हैं भ्रमण करते रहते हैं। संसार में हम सब तुम्हारे कार्यों से सदा कृतज्ञ रहेंगे, ऐसे इस गीत में कहा था। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। अब देखते हैं आगे भागीरथी के बारे में क्या बताया है, इसको पढ़ लेते हैं। लास्ट जो है हमारा वहाँ बोला है, अये पुण्ये गंगे जगति जननं चेन्मम पुनः भवेत् क्रीडा भूमि पुनरपि सुभा भारत धरा। सदा सेवे नीरं सुरनदी तवेदं सुखकरं। न मे न्यास्यादिहा तौ तट विहारे विहरतः। तो क्या कहा है इसमें, एक बार दोबारा देख लें हम। इस प्रकार इसे पढ़ेंगे। अये पुण्ये गंगे जगति जननं चेन्मम पुनः भवेत् क्रीडा भूमि पुनरपि सुभा भारत धरा। सदा सेवे नीरं सुरनदी तवेदं सुखकरं। न मे न्यास्यादिहा तौ तट विहारे विहरतः। तो कहा है, अये पुण्य गंगे, हे पवित्र गंगे, पुण्य अर्थात पवित्र, ठीक है। यदि संसार में जगत जननम चेन ममम पुनः, यदि संसार में मेरा फिर जन्म हो, पुनः अर्थात दोबारा, ठीक है, जगति अर्थात संसार में मेरा फिर जननम अर्थात जन्म दोबारा हो, ठीक है, फिर हो तो भवेत क्रीड़ा भूमि पुनरपि शुभा भारत धरा, ठीक है, तो शुभ भारत धरा, शुभ भारत भूमि, ठीक है, शुभ अगर मेरा जन्म, कह रहे हैं हे पवित्र गंगे, यदि संसार में, जगत अर्थात संसार में मेरा फिर जन्म हो तो शुभ भारत भूमि ही मेरी क्या होगी, शुभ भारत भूमि ही मेरी क्या होगी, क्रीड़ा स्थली हो, खेलने के योग्य क्रीड़ा स्थली अर्थात खेल का स्थल, ठीक है, भारत भूमि ही मेरी क्या हो, क्रीड़ा स्थली हो, ठीक है। सदा सेवे नीरम सुर नदी तवेदम सुखकरम, मैं तुम्हारे सुखदायक, मैं तुम्हारे सुखदायक जल का सदा ही सेवन करता रहूँ, मैं सदा तुम्हारा सुखदायक जल का क्या करता रहूँ, सुखदायक जल का हमेशा सेवन करता रहूँ। तवे तवेदम सुखकरम, ठीक है, तुम्हारा जो सुख सुखदायक जल है उसका हमेशा क्या करता रहूँ, सेवन करता रहूँ। नमेन्या स्यादीहा तव तट विहारे विहरता, तुम्हारे किनारे पर, तुम्हारा जो तट है उसके किनारे पर विहार करते हुए मुझ जैसे व्यक्ति की कोई भी दूसरी अभिलाषा नहीं है। मैं नमेन्या, मुझ जैसे जो व्यक्ति है कि कोई भी दूसरी अभिलाषा ही नहीं है। एक बार दोबारा अर्थ समझ समझोगे इसके। अये पुण्य गंगे जगति जननम चेन मम पुनः भवेत क्रीड़ा भूमि पुनरपि शुभा भारत धरा। हे पवित्र गंगे, यदि संसार में मेरा फिर जन्म हो, जगति जननम चेन्मयम पुनः, अगर इस संसार में मेरा फिर क्या हो, जन्म हो, भवेत क्रीड़ा भूमि पुनरपि शुभा भारत धरा, शुभ भारत भूमि, ठीक है, शुभ भारत भूमि ही मेरी क्या हो, क्रीड़ा स्थली हो। जो शुभ शुभ भारत की जो भूमि है वो ही मेरी क्या हो, क्रीड़ा स्थली हो। सदा सेवे नीर सुर नदी तवेदम सुख करम, ठीक है, तुम्हारे, मैं तुम्हारे सुखदायक जल का सदा ही क्या करता रहूँ, सेवन करता रहूँ, हमेशा क्या करता रहूँ, तुम्हारा सुखदायक जल का सेवन करता रहूँ, ठीक है। तवेदम सुख नमेन्या शादी तव तट विहारे विहरत, और तुम्हारे किनारे पर क्या करते हुए, विहार करते हुए, अच्छा विचरण विहार जाते हुए, विहार करते हुए मुझ जैसे व्यक्ति की कोई दूसरी अभिलाषा नहीं है, ऐसे कहा गया है लास्ट वाले गीत में, ठीक है। तो आपको लगा होगा जब हमने चैप्टर पढ़ा, इसमें जितने भी हमने गीत पढ़ा तो भागीरथी नदी की इतनी प्रशंसा की गई है कि उनको क्या कहा गया है कि मैं ऐसे ही विहार तुम्हारे जल में करता रहूँ कि मेरी, मुझ जैसे व्यक्ति की तो कोई दूसरी अभिलाषा ही ना हो, ठीक है। ये थे हमारे।
इसमें पाँच गीत जो हमने पढ़ लिए हैं और अर्थ को जान लिए हैं और इसके अर्थ मैं आपको भेज रही हूँ जो आप अपनी कॉपी में कर रहे होंगे। अब इसके बाद हमारा जो आज होगा आपका काम, इसका आप अर्थ अपनी कॉपी में लिखोगे, उसके बाद आप क्या करोगे, शब्दार्थ करोगे, ठीक है? तो ये आपके इसके बाद शब्दार्थ होंगे। इसके बाद आप शब्दार्थ करोगे इसमें। शब्दार्थ करने के बाद एक क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है, एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर लिखिए। सबसे पहले आप उस श्लोक के अर्थ को पूरा करोगे, उसके बाद आप शब्दार्थ करोगे, उसके बाद एक पदेन उत्तरत एक क्वेश्चन आपको कराया जा रहा है। अभ्यास में एक पद में उत्तर दीजिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन पूछा है, भागीरथी कुतः संभूता, भागीरथी कहाँ से निकलती है? भागीरथी संभूता अर्थात निकली, निकलती, ठीक है। तो भागीरथी कहाँ से निकलती है? हिमाद्रे, हिमालय के पर्वत से निकलती, हिमालय पर्वत से निकलती है। तो यहाँ पे सिर्फ एक पद में उत्तर देना है, तो लिखोगे भागीरथी कुत, कुतः संभूता हिमाद्रे, क्या आ जाएगा सिर्फ एक पद में? हिमाद्रे। दूसरा है सा कुत्र विचरति, लिखोगे भूमि, वह कहाँ विचरण करती है? भूमि में आती है ना, तो क्या लिखोगे? भूमि, ठीक है। अगला है भागीरथी कम पुनाति, भागीरथी किसको पुण्य करती है? पवित्र करती है। लोकान, पूरे लोक को, संसार को क्या करती है? पुण्य करती है, ठीक है। तो क्या लिखोगे एक पद में? लोकान। अगला है सा जले कम सिंचती, अपने जल से वह किसको सींचती है? विशालम भारत भुवनम, पूरे बड़ा भारत भुवन को क्या करती हो? अपने जल से सींचती है। अगला है गंगा जला सिक्तम क्षेत्रम कीदृशम भवति, जो गंगा के जल से सींचा हुआ क्षेत्र है वो किस तरह से होता है, कैसा दिखाई देता है, कैसे होता है? हरित चापी ललितम, हरा भरा और सुंदर वह क्या होता है, दिखाई देता है। तो आज आपके लिए एक क्वेश्चन दिया है इसमें, इस क्वेश्चन को और उसका अर्थ और शब्दार्थ को आप करोगे, इससे आपको, इससे ज़्यादा आगे आपको बाद में पढ़ाया जाएगा।